Fraudulently एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। आईपीसी के अंदर जो है सेक्शन 25 में पढ़ते थे, अब हम पढ़ेंगे bharatiya nyaya sanhita के अंदर 2 के 9 में। Fraudulently मतलब कपट पूर्वक बात करता है, person is said to do a thing fraudulently if he does that thing with intent to defraud but not otherwise. देखो वहां पर भी इंटेंशन की बात हुई थी dishonestly के अंदर भी, और आपका fraudulently के अंदर भी इंटेंशन की बात हुई है। देखिए वहां पर इंटेंशन की बात हुई थी to cause wrongful gain to one person और wrongful loss to another person. यहां पर बात कर रहा है इंटेंट टू डिफ्रॉड करने की। अब देखो इंटेंट टू डिफ्रॉड, यहां पर कहीं भी फ्रॉड या डिफ्रॉड को समझाया नहीं गया है, राइट। बट अगर मैं बात करूं इंटेंट टू डिफ्रॉड, ये आपके दो एलिमेंट से मिलकर बनता है, पहला डिसीट और दूसरा आपका इंजरी। अब डिसीट मतलब क्या होता है अगर मैं आपको समझाऊं तो डिसीट मतलब होता है act of intentionally misleading someone, किसी को मिसलीड करना, ये डिसीट होता है, धोखा देना, राइट। इंजरी क्या होती है? इंजरी हम ऑलरेडी अभी आगे पढ़ेंगे, उसके अलग डिफाइन किया गया है इंजरी को कि बेसिकली कोई हार्म पहुंचाना इलीगली तरीके से, वो माइंड को हो सकता है, वो आपकी बॉडी को हो सकता है, वो प्रॉपर्टी को हो सकता है, वो रेपुटेशन वगैरह को भी हो सकता है, जिसे हम डिफेमेशन कहते हैं, राइट। तो ये आपका डिसीट और इंजरी का मतलब है। जब यहां पर तब अगर, अगर इंटेंट है डिफ्रॉड करने का, इसको हम fraudulently कहेंगे। अच्छा, यहां पर और भी अगर हम थोड़ा डिफरेंस की बात करें dishonestly और fraudulently को लेकर, तो dishonestly के अंदर हमने देखा था पेक्यूनरी लॉस की बात की गई थी, यहां पर नेसेसरीली नहीं है कि पेक्यूनरी लॉस हो, हो तो ठीक, नहीं हो तो ठीक, राइट। यहाँ पर नेसेसरी नहीं है। यहाँ पर अगर मैंने आपको एग्जांपल दूं fraudulently के अंदर, तो आप इसको इस तरीके से समझ सकते हैं कि एक व्यक्ति जो कि वो खुद ये घर ओन नहीं करता है, ये वो जानता है, ठीक है, और वो ये वाला घर किसी बी पर्सन को बेचता है ये बोलते हुए कि ये मेरा ही घर है, राइट। तो ये क्या हुआ, ये डिफ्रॉड करना हुआ, इंटेंट टू डिफ्रॉड, डिसीव कर रहा है, प्रवंचना कर रहा है, राइट। देखिए इसको हम थोड़ा बहुत रीड कर लेते हैं कुछ कुछ पॉइंट, जैसे कि देखिए intent to defraud is establish only when the deception जो है आपका एम है किसी को डिसीव करना, प्रवंचना करना, right, to take some advantage और the likelihood of advantage to the person who causes the deceit और some kind of injury. Injury के बारे में ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं। तो और आपका साथ ही साथ जो fraudulently है ये एक्सक्लूड करता है डायरेक्ट इकोनॉमिक एलिमेंट, जरूरी नहीं है, नॉट नेसेसरीली कि कोई इकोनॉमिक एलिमेंट हो, राइट। तो ये डिफरेंस है fraudulently और dishonestly में। दो तीन आपके मैंने डिफरेंस भी यहाँ पर बता दिए। आगे फ्यूचर में अगर आप चाहते हैं कि मैं कोई प्रॉपरली डिफरेंस का एक, अ, वीडियो लेकर आऊँ तो आप मुझे बताएं, तो मैं उस पर जो है, अ, कोशिश करूंगा जल्दी से जल्द लाने के लिए। अच्छा, इसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट केस है doctor Bimla versus Delhi administration 1962 का बहुत ही इंपॉर्टेंट केस है, जहां पर यह बताया गया, इसमें डिफरेंस भी बताया गया dishonestly और आपका fraudulently में। मैं थोड़ा बहुत इसको शॉर्ट में समझाने की कोशिश करता हूं, फैक्ट्स क्योंकि थोड़े से लेंदी हैं। एक्चुअली इसमें क्या होता है, आपका एक जो डॉक्टर है ये बिमला, राइट, ये एक कार खरीदती हैं अपनी बेटी के नाम पर, और उनकी बेटी जो है वो माइनर होती है 6 साल की। देखिए ये फैक्ट्स हैं आपके, who was six year six months old at that time. Car जो है न-, अ, नालिनी उस, उनकी बेटी का नाम होता है, उनके नाम पर लेती हैं, इंश्योरेंस पॉलिसी वगैरह भी ले लेती हैं, ठीक है, और ये साइन खुद कर देती हैं, ठीक है, ऐसा नालिनी बनकर साइन वगैरह कर देती हैं। तो जब, अ, गाड़ी का एक्सीडेंट वगैरह होता है, जब ये क्लेम व्लेम करती है, तो, अ, इंश्योरेंस कंपनी इनके ऊपर फ्रॉड वगैरह का केस लगा देती है। तो आपका जो है यहाँ पर हाई कोर्ट वगैरह सजा देता है, जब सुप्रीम कोर्ट में अपील अपील करती है सुप्रीम कोर्ट बोलता है कि नहीं भाई देखो यहाँ पर ना तो कुछ dishonestly है ना ही कुछ fraudulently हुआ है, क्योंकि यहाँ पर इनका इंटेंशन नहीं है कुछ फ्रॉड करने का और ना ही यहाँ पर कंपनी को कोई लॉस हो रहा है, राइट। अगर हम dishonestly की बात करें तो क्या बोलता था, causing wrongful gain to one person, wrongful loss to another. अब यहाँ पर कोई रॉन्गफुल लॉस तो हो नहीं रहा है, राइट। और यहाँ पर उनका कोई इंटेंशन भी नहीं था डिफ्रॉड करने का, राइट। अगर वो हम बात करें उसके नाम पे पॉलिसी ली है या इसके नाम पे, इन खुद के नाम पे पॉलिसी लेती, अमाउंट देना पड़ता, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ ऐसा इंटेंशन नहीं है टू डिफ्रॉड करने का, डिसीव करने का। तो यही सब बातें इन्होंने देखी कोर्ट ने और कोर्ट ने इनको एक्विट कर दिया, राइट। तो ये है, अगर आप पूरे फैक्ट्स पढ़ना चाहें तो आप आराम से इत्मीनान से इसको डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से और आप आराम से बैठकर इसको पढ़ें। मैंने बहुत शॉर्ट में आपको समझा दिया इस केस में क्या हुआ था, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं और हम आते हैं gender की जो डेफिनेशन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, इसमें थोड़े से चेंजेस हो गए हैं आपके। पहले आईपीसी के अंदर सेक्शन 8 में पढ़ा करते थे, अब हम gender जो है सेक्शन 10 में पढ़ा करेंगे। अब जो प्रोनाउन जो ही, आप देखोगे अधिकतर जो है आपकी जो परिभाषाएं जितनी भी हैं, जहां भी हम एक्ट पढ़ते हैं, ही ही करके वर्ड यूज हुआ गया है। तो हम पहले पढ़ा करते थे आईपीसी में कि ही में आपका मेल फीमेल दोनों ही इंक्लूड है। अब हम पढ़ेंगे मेल फीमेल और ट्रांसजेंडर भी, मतलब ये आपका अमेंडमेंट तो पहले आ चुका था ये, बट हम बुक में आपके नहीं था, बट अब आपका जो है आपको बीएनएस में देखने को मिल जाएगा, मेल फीमेल और ट्रांसजेंडर तीनों ही यहाँ पर आएंगे। अब ट्रांसजेंडर जो है एक एक्सप्लेनेशन भी बताता है कि ट्रांसजेंडर का मतलब यहाँ पर कहाँ से लिया गया है। तो उन्होंने बोला transgender person protection of right act 2019 के सेक्शन 2 के के में जो डिफाइन की करी गई है परिभाषा, वो उसका मतलब है यहाँ पर। अब आपका जो केस है ये इंपॉर्टेंट है, इस केस से आपका ये ट्रांसजेंडर जो है यहाँ पर इंक्लूड किया गया। National legal service authority versus union of India 2014 का एक केस था, राइट। इसमें उन्होंने बोला कि भाई ट्रांसजेंडर के जो अधिकार हैं, राइट हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल्स जो है पावर देते हैं, वो बेसिकली जो है यहाँ पर हमारे gender को आप आइडेंटिफाई नहीं कर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है उनका उल्लंघन हो रहा है, वॉयलेशन हो रहा है। तो इनने मांगा कि भाई हमें रिकॉग्नाइज किया जाए, हमें रिकॉग्निशन चाहिए। तो इन्होंने यहाँ पर कुछ चीज़ें आपकी बात करी और केस में फाइनली जो है इनको यहाँ पर रिकॉग्नाइज किया गया, राइट। तो जो भी मेंबर्स हैं आपके ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के, हुआ neither male nor female at the time of birth, जिनको रिकॉग्नाइज किया जाता है एज अ ट्रांसजेंडर, तो इन्होंने अपने अधिकारों के लिए लड़ाई लड़ी और अब जो है ट्रांसजेंडर यहाँ पर इंक्लूड कर दिया गया है और आपके सोशल इकोनॉमिक राइट्स जो है इनको गारंटीड जो है आपके किए गए, जो भी कॉन्स्टिट्यूशन जैसे बेसिकली बात करता है, राइट। आई होप क्लियर है। तो आप ये जजमेंट जो है ध्यान रखें, national legal service authority versus union of India 2014 का है।